दोस्तों, क्या आपकी हड्डियों से कट-कट की आवाज़ आती है? घुटनों में दर्द रहता है? आजकल बहुत सारे लोग जोड़ों के दर्द से परेशान हैं। बहुत सी दवाइयाँ लेने पर भी फ़ायदा नहीं होता है, लेकिन जोड़ों के दर्द के लिए मेथी दाना तथा मेथी का पानी बेहद फ़ायदेमंद होता है। इसमें मौजूद तत्व जोड़ों के दर्द से राहत दिलाने में मदद करते हैं। जोड़ों का दर्द अन्य समस्याओं के बढ़ने का कारण भी बन सकता है, जैसे ऑस्टियोआर्थराइटिस, रूमेटोइड, गठिया इत्यादि। गठिया यह शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकता है, लेकिन विशेष रूप से यह घुटनों तथा कंधे और कूल्हों को प्रभावित करता है। कई बार तो यह असहनीय होता है। ऐसे में दवाइयों के सेवन के साथ-साथ आप कुछ घरेलू उपायों की भी मदद ले सकते हैं। इससे हमारे शरीर को कोई नुकसान नहीं होता है। आइए जानते हैं मेथी के दाने तथा मेथी के पानी को डाइट में कैसे शामिल किया जा सकता है, जिससे आपको जोड़ों के दर्द की समस्या से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाए। नमस्कार, NishaMadhurima Recipes में आप सभी का स्वागत है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे आने वाले नए वीडियो की जानकारी तुरंत पाने के लिए बेल के बटन को भी दबा दीजिए। मेथी दाने का वैज्ञानिक नाम ट्राइगोनेला फोनम ग्रेसियम है। इसे हिंदी में मेथी दाना कहा जाता है। मराठी में इसे मेथी या फिर मेथ्या कहा जाता है। अंग्रेजी में इसे fenugreek कहते हैं। संस्कृत में इसे मेथिका कहते हैं। आपके यहाँ इसे किस नाम से जाना जाता है, कृपया कमेंट्स करके ज़रूर बताइए ताकि बाकी लोगों को भी इससे लाभ हो सके। दोस्तों, मेथी में बहुत से विटामिन होते हैं, जैसे कि thiamine, folic acid, riboflavin, niacin, iron, selenium, manganese और मैग्नीशियम पाए जाते हैं। इसी के साथ मेथी के बीज ट्रिगोनेलिन, लाइसिन और एलाट्रिप्टोफोन के अच्छे स्रोत होते हैं। चलिए जान लेते हैं मेथी दाने का सेवन आपको किस तरह से करना है। हमने एक सॉस पैन ले लिया है, इसमें दो गिलास पानी डालेंगे। इसमें अभी हम चार चम्मच मेथी दाना डालेंगे। दोस्तों, मेथी के अर्क में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाया जाता है जो सूजन को कम करता है। इसमें एडिमा और गठिया जैसी सूजन से संबंधित समस्याओं को समाप्त करने की शक्ति होती है। अभी हम इसमें एक बड़ा चम्मच कलौंजी डालेंगे। इसे मगरेला भी कहा जाता है। ये हमारे जोड़ों के दर्द के लिए बहुत ही असरदार होता है। दोस्तों, ये बहुत ही साधारण सी विधि लग रही है, लेकिन हमें इसे सही तरीके से पकाना है, तभी हमें इससे लाभ हो सकेगा। अभी हम इसे गैस पर रखेंगे। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है और इसे बहुत ही धीरे-धीरे पकने देना है, जब तक कि ये मेथी दाने फूल कर ऊपर ना आ जाए और ये पानी का रंग पूरी तरह से ना बदल जाए, तब तक हमें इसे पकाना है। इसे पकाने के लिए हमें लगभग दस से पंद्रह मिनट लग सकते हैं।
अगर हम इसे सही तरीके से नहीं पकाएंगे तो मेथी के सारे गुण पानी में नहीं आएंगे और हमारा ये जो ड्रिंक है वो असरदार नहीं बनेगा। ऐसा ना हो, इसीलिए हमें थोड़ा पेशेंस रखना बहुत ज़रूरी है। मेथी में इन्फ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं। ये गुणकारी तत्व जोड़ों की सूजन को कम करके आर्थराइटिस के दर्द से राहत दिलाने में मदद करते हैं। मेथी में आयरन, कैल्शियम और फास्फोरस भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसीलिए मेथी के औषधीय गुणों से हड्डियां स्वस्थ व मजबूत रहती है। नियमित रूप से मेथी तथा मेथी के पानी का सेवन करने से जोड़ों का दर्द और सूजन से आराम मिलता है। देखिए, अभी पाँच से छः मिनट में मेथी के दाने अच्छे से फूल कर ऊपर आने लगे हैं। इसे हमें अच्छे से पका लेना है। जब तक कि ये पानी आधा शेष ना रह जाए तब तक हम इसे पका लेंगे। पंद्रह मिनट पूरे हो चुके हैं। मेथी दाने अच्छे से पक चुके हैं और पानी का रंग बदल गया है। अभी ये पानी केवल आधा शेष रह गया है। हमें इसे इतना ही पकाना है। अभी हम गैस बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। अभी ये ठंडा हो चुका है, इसे अभी हम छान लेंगे। एक बाउल के ऊपर मैंने एक छलनी रख दी है, इसमें अभी हम इसे छान लेंगे। हमने इसे अच्छे से छान लिया है। मेथी के दाने और कलौंजी का हमें क्या करना है, मैं आगे वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। हम इसे अभी साइड में रख देंगे। लीजिए, हमारा बहुत ही असरदार मेथी दाने का पानी बनकर तैयार है। इस ड्रिंक के कुछ ही सेवन के बाद आपको हड्डियों का दर्द, घुटनों का दर्द, ऐंठन, सूजन तथा गठिया में बहुत आराम मिलेगा। इस ड्रिंक को आपको सुबह खाली पेट पीना है। जैसे हमने दो गिलास पानी का ड्रिंक बनाया है, शेष रहकर ये एक गिलास बन गया है। अब इसमें से आधा पानी आपको सुबह पीना है खाली पेट, और आधा पानी आपको सोने से पहले पी लेना है। इस तरह से आपको एक महीने तक लेना है। अगर आपको उल्टी, चक्कर या फिर मछली होती है तो आप इसका रोज़ सेवन ना करें, एक दिन छोड़कर आप इसे लीजिए, आपको बहुत चमत्कारिक लाभ मिलेंगे। चलिए अभी जानते हैं इसके दूसरे प्रयोग के बारे में। हमारे पास ये जो उबले हुए मेथी दाना और कलौंजी है, इसका हमें क्या करना है। आप चाहे तो इसकी सब्ज़ी बनाकर खा सकते हैं या फिर सलाद में डालकर भी खा सकते हैं, या फिर इसे मिक्सर के जार में डालकर पीस लीजिए और आटे में इसे मिक्स करके इससे रोटी बनाकर खाइए। इससे आपके जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द, अकड़न, ऐंठन, सूजन सब ठीक हो जाएंगे। इसी के साथ आपके बाल स्वस्थ बनेंगे, आपकी त्वचा बहुत ही निखरेगी, आपको डायबिटीज़ यानी कि मधुमेह में भी आराम मिलेगा। मेथी दाने के सेवन से हमारा पाचन तंत्र ठीक रहता है, कब्ज़, गैसेस, एसिडिटी, बवासीर जैसी समस्याएं खत्म हो जाती हैं। इतना ही नहीं तो मेथी दाने के सेवन से वज़न भी बहुत तेज़ी से कम होता है। चलिए अभी आप जान लीजिए तीसरा नुस्खा। एक चम्मच मेथी को एक गिलास पानी में रात में भिगो कर रख दीजिए। इसे हमें 10 से 12 घंटे के लिए भिगोना है। सुबह इसे छान कर इस पानी को आपको पी लेना है, चाहे गुनगुना या फिर ठंडा पीजिए। और इन मेथी दाने को चबा चबा कर आपको खा लेना है। इसी तरह से आपको लगातार एक हफ्ते तक इसे लेना है, फिर एक हफ्ते का ब्रेक देना है, फिर नेक्स्ट हफ्ते से आपको लेना शुरू करना है। जब तक आपको हड्डियों में दर्द है तब तक आप इसे ले सकते हैं। जोड़ों के दर्द, गठिया, सूजन, आर्थराइटिस में काफ़ी आराम मिलेगा। यदि आपको इससे कोई समस्या होती है तो आप इसे तुरंत लेना बंद कर दीजिए। अब जान लीजिए मेथी दाने का सेवन किसे नहीं करना है। गर्भवती महिलाएं इसका सेवन बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि इससे गर्भपात होने का डर बना रहता है। लेकिन अगर आपकी डिलीवरी हो चुकी है, आप फीडिंग मदर हैं यानी बच्चे को दूध पिलाती हैं, तो आप इसका सेवन ज़रूर कीजिए। इससे दूध की मात्रा काफ़ी बढ़ती है, माँ तथा बच्चा तंदुरुस्त होता है। गर्भवती महिलाओं को छोड़कर बाकी सभी इसका सेवन कर सकते हैं। लेकिन आपको अगर इसे लेते समय चक्कर आते हैं, जी मचलाता है, उल्टियाँ होती हैं, तो आप इसे तुरंत बंद कर दीजिए। दोस्तों, बहुत से लोगों के मन में ये सवाल ज़रूर उठ रहा होगा, क्या हमें गर्मियों के दिनों में मेथी दाने का सेवन करना चाहिए? तो इसका उत्तर है हाँ। मेथी दाने की तासीर थोड़ी गर्म ज़रूर होती है, लेकिन जब हम इसका सेवन पानी के साथ करते हैं तो इसकी तासीर सामान्य हो जाती है। गर्मियों के दिनों में प्रति व्यक्ति एक से दो चम्मच मेथी दाने का सेवन कर सकता है। ठंड के दिनों में आप इसकी मात्रा को बढ़ा सकते हैं।
अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों तक इसे शेयर कर दीजिए ताकि उन्हें भी इस महत्वपूर्ण जानकारी से लाभ हो सके। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। नमस्ते।